आप अपर आप सब लोग बिल्कुल ठीक होगे आज मैं आपको बनाँगो जो हमारी बुलेट का स्पीडो मेटर होता है वो चलना बंद हो जाता है उसके क्या-क्या पॉसिबल रिजन्स रह सकते हैं सबसे पहली चीज हमारे जो लगी होता है उसके साथ में एक डबी लगी होती है जो स्पीडो मीटर को चलाती है कि कमांड देती है और स्पीडो मीटर में एक वायर कनेक्ट होती है वो जिख सकते हैं जिसको बेसिकली कहते हैं स्पीडोमेटर वाली डिब्बी यह वायर हमारी उपर सीध ही मारी मीटर में जा रही है यह वायर है यहां पर हिलका सक्क्रू लगाता है से कसी होती है इसको आप घर पर ही चेंज गर सकते हैं कि बड़ा टास्क नहीं है सो हम रॉइलन फिल्ड की ओरिजिनल लेगे हैं डिब्बी ओरिजिनल हमें 210 रुबीज की मिली है लोकल हंडेड रुबीज की ती रीकमेंड नहीं होता लोकल लगानी यहां पर हमारी वायर लग जाएगी वह जो स्पीडोमेटर से आ रही है और यह नीचे डिब्बी लगानी क है तो MRP 230 है रॉइलन फिल्ड के शोरूम से लेगे हैं हम यह ली डिब्बी ओन्नाइन लिंक्स अगर यह चीज अवलेवल होई मैं आपको बता दूंगा कुछ ऐसे को लगती है सो सबसे पहले हम चेक करेंगे हमारा कहीं वायर तो नहीं खराब स्पीडोमेटर में सबसे पह हमारा यह ला डिब्बी खराब है बट जब ही आपका मीटर बंद हो यह ली जो वायर आप देख सकते हैं जो मैं अभी खोल रहा हूं इसको एंटी क्लॉकवाइस घुमाना आपने खोल जागी पहले वायर खोल के हमने चेक करनी है कहीं यह तो नहीं खराब हुमारी जो वाय स्थीड्यों बीठीह और जो यह वायर वो भी ठीख हेमारे जो बॉक्स है यह खराब है अगर आपका यह वायर तो इसका राबभपोख्स ऑक्कलत्र है और वह जी घर से लिए घरख विच होने चाहिए वह मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा नीचे वहां से जाकर एक बड़ी रेफरेंस ले सकते हैं कि यह टूल्स हमें चाहिए होते हैं और जो आपके पास नहीं है वह अपने किसी हार्डवेर की शॉप से जाकर ले सकते हैं यह हमारा बोल्ड कहलता है और यह नीचे ले तरफ भी हमारे जो जो होते हैं यह भी बूबर्ट को सी highly apply चाहिए भीएगा मंपי छो आज़ेगो नेगलेगी सब्सक्राजय सब्सक्राइब उटकर हाच के सुब्सकरर फैमारे बोल्ड होत horse से इंधाने alsoansa ब हमारे चीटानी, क् कप्लर टू कप्लर जैसे कनेक्शन होते हैं वैसे बोल्ट टू बोल्ट हमारे फिटिंग है इसमें आरेड़ी मैंने कुछ इसकी अपडेशन की वीडियो डाल दी है लाइट अपग्रेड होगे रहागी वह आप चेक कर सकते हैं जागे एक में प्लेलिस्ट बना दूंग उसको अप एकसेस कर लेना जिससे कि आपको लेटस नोटिफिकेशन्स मिलती रहे सारी एक मारी डिस्क निकल जाए इसके बाद मैं आपको आगे प्रोसेस दिखाता हूँ यह मारी पुरानी डिपी है यह हुमारी औरिजिनल डिपी ती इस चाहँए हुआ है लगती है इसके जो Gैres हैं बिलकुल खराब हो चुक हैं जैसे देखसकते हैं और यह मारी जान्ड न्योशिक पर देखसकते हैं दोनों में बती डींसा अप देगी सकते हैं इसके अंदर हमारा एक बुश लगता है बुश कैसे लगए मैं दिखातों पहले में एक बरी फिटिंग देख लेंगे अगर आपके डिबी बायचांस कोई दूसरी बाई की है या फिर लोकल है तो उसकी फिटिंग आप पहले ऐसे करके लगा कर देख सकते हैं कि वह लग रही है यह हमारी जैन्वन है यह तो हमारी लगेगी आपको मैंने एक वीडियो में रेफरेंस के लिए बताया है कभी कभी दूसरी कोई लगाए बंदा तो उसको पता हो हमारी लगती कैसे है इसके अंदर एक हमारा बुश लगता है ऐसे का बुश यह राउंड बुश देख सकते हैं आप य इसमें लॉक्स हैं हलका से राउंड खुमा के मारे लॉक्ट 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 लग जेंगे प्रॉपर्ली मारी भी फिटिंग बैड़ जाएगी वायर हम बाद में लगाएंगे पहले पूरा हम नीचे टाइट कर लेंगे फिर वायर लगाएंगे उसके बाद एक बार यह आपके लॉक्स बैड़ जे जो हमने एक रॉड निकाली जो में टायर को रोपते हैं वो ली रॉड हमने वाप्स लगानी है अलॉय विल हलका सा आपने की वो जो पीछे रॉड है वो रॉड वहां से डालके मारी यहां से बार आजए एक पर उसके फिटिंग मिल जेगी और प्रॉपरली अंदर चली आदे सीदी सीदी यह यहां से इसका बार आगया हम बोल्ट जो है इसका बोल्ट टाइट कर देंगे और जो मारी हमने डिस्क बार आगी थी एक में बोल्ट कोल के मारा वील बार आगया था और जो नीचे से हमने दो दो बोल्ट लूज किया थे एट सौकर के दोनों साइट से जो वेश्ट दिली में रहते हैं मैं उनको शौप बता दे तो मैं कहां से कर रहा हूं आउटर रिंग रोड के पास एक एरिया था चांदनगर वहां पर है इनकी पूरी शौप है अंकल की यह पीछे शौप देगी सकते हैं यह हमारी जो हमारी सबजी मंडी है छोटी सबजी मंडी के नाम से मशूर उसके विल्कुल आपोजिट बैटते हैं यहां के बाद 72 मॉडल स्टेंडर भी है रिस्टो हो जाएगी उसकी वीडियो बना दूँँ अगर आप चाते हैं तो वैसे जो बॉक्स है हमारा चेंज हो गया अब यह बस हमने मेटर की जो वायर है टाइट कर लेनी है और इसका जो आउटपूट है रिस्पॉंस है वह मैं आपको दिखाते हूँ अभी एक चीज का बहुत कवाधा ध्यान रखना कि इसके जो शौकर करके नीचे अले मारे जो बोल्टते हैं वह भूल जाते हैं रिदकर्णा और बॉन्कूल नेगे उसके बादे चला गे देखते हमारा मेटर चल रहा है अब हमने हलकस अटायर ऑपर करके खुमा कर देखके चल रहा कि निए अब इ प्रॉपर जा रही है हमारी निडल लोकल डीबी से हमारा कभी कभी यह होता है जो निडल है वह रिफ्लेक्शन करती रहती है बहुत जादा अपडाउन बहुत जादा करती है और जो एक्यूरेसी होती है स्पीड की उसमें वह नहीं आपाती है अगर यह वीडियो में कुछ भी बढ़िया लगो आपको तो कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना मुझे नहीं भी अच्छा लगा तो भी बता के जाना और चैनल सब्सक्राइब जरूर गर देना अगर अच्छी लग यह वीडियो सो और ऐसा किंटेंट जानने के लिए मुझे इंस्ट्राग्राम पे भी फॉलो कीजिए थैंक्यू गाइस वर वाचिंग मीटर एपकवरी आप रिस्पॉंस देखिलो दुबारा से खरर उस दुबारा से पाइस दूम्स पॉलो की लिए हाओादर अगर भी आपकवरी वह वींगियो खाइस кिक लेखिलो कि रेता जानने उलो कमी पॉलो की लिए हाज है इंस्ट्राश्रार में टूलो की आपक्वरी आपकवरी लिए विए हाग टूलो कर दो